हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। राष्ट्रीय आविष्कार शपथ 2024-25 के तहत NCERT राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान प्रशिक्षण परिषद की तरफ से vacancy का नोटिफिकेशन आया है। आयु इसमें 40 ईयर 40 वर्ष तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। वेतन 30,000 रहेगा। योग्यता मास्टर डिग्री वाले अप्लाई कर पाएंगे और आप किसी भी राज्य के कैंडिडेट हैं बिल्कुल आवेदन करने के योग्य रहेंगे। तो चलिए देख लेते हैं नोटिफिकेशन। ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान प्रशिक्षण परिषद, National Council of Education Research and Training. आप सभी परिचित हैं NCERT से, बुक्स आप सभी जो है वो पढ़ते ही हैं। तो यहाँ पर अनाउंसमेंट सेक्शन में वैकेंसीज है, तो इस पर जो है क्लिक करेंगे। उसके बाद जो है नॉन एकेडमिक प्रोजेक्ट स्टाफ, जिसमें हमें प्रोजेक्ट स्टाफ पर क्लिक करना है। ठीक है, प्रोजेक्ट स्टाफ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर जो है हमें vacancy मिलेगी। तो 8 अप्रैल 2024 को विज्ञापन जारी किया गया है। NCERT आप सभी जानते हैं न्यू दिल्ली से ये vacancy है। job जो है आपकी न्यू दिल्ली में ही लगेगी। ये जो है ऑटोनोमस बॉडी है under the Ministry of Education, Government of India. तो एक प्रोग्राम है राष्ट्रीय आविष्कार शपथ, इसके अंतर्गत जो है केवल वॉक इन Interview के लिए vacancy निकाली गई है। रिटन एग्जाम नहीं होगा, केवल Interview रहेगा। तो Interview के लिए आपको कहाँ जाना होगा, तो ये सारी चीजें नोटिफिकेशन में देखेंगे। सबसे पहले name of the post and nature of duties, क्या काम करना होगा किस पोस्ट के लिए। सिस्टम एनालिस्ट की जो पोस्ट है, एक पोस्ट है, स्कूल से संबंधित ही जो है वो काम करना रहेगा, NCERT बुक से संबंधित ही। Data collection from schools, development of Google form, analysis of collected data and report generation. तो इसमें जो है पोस्ट ग्रेजुएट कंप्यूटर साइंस में है, अगर कंप्यूटर एप्लीकेशन में है, कंप्यूटर इंजीनियरिंग में है, एमएससी मैथ्स से किया है या स्टैटिस्टिक्स से किया है, बीटेक वाले, बीई इन कंप्यूटर साइंस वाले, IT या बीएससी इन मैथ्स वाले, स्टैटिक्स अगर आपने बीएससी में किया है 55% मार्क्स के साथ में, या फिर इसके समकक्ष अगर कोई योग्यता है तो भी आप योग्य हो जाते हैं। दूसरा, कम से कम एक साल का जो है आपके पास अनुभव होना चाहिए अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया हुआ है, और अगर आपने बैचलर डिग्री हासिल की है तो दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए।
वेबसाइट डेवलपमेंट एंड मैनेजमेंट में, ठीक है। तो आप सिस्टम एनालिस्ट की एक पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब बहुत सारे कैंडिडेट की एक ही पोस्ट है, अब ये एक पोस्ट आपकी हो सकती है, ये आप सोचें। कभी भी जो है जितनी पोस्ट होती हैं उसको देखकर जो है वो अप्लाई नहीं करना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि आप जिस भी एक पोस्ट के लिए अप्लाई करें आपका ही नंबर आ जाए। जूनियर प्रोजेक्ट फेलो, इसकी भी जो है एक पोस्ट है, इसमें मास्टर डिग्री केमिस्ट्री में हो या जूलॉजी में हो, बॉटनी में हो या लाइफ साइंस में हो, बायोटेक्नोलॉजी वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। और एनी रिलेटेड डिसिप्लिन, इससे संबंधित अगर कोई भी जो है आपके पास मास्टर डिग्री है सब्जेक्ट में, 55% मार्क्स के साथ में जनरल कैटेगरी के लिए और 50% मार्क्स के साथ में S C S T physical handicap के लिए, ठीक है, ये ध्यान में रखें। इसमें जो है वो अनुभव नहीं मांग रहे हैं जूनियर प्रोजेक्ट फेलो के लिए। बाकी सिस्टम एनालिस्ट के लिए जो है एक साल का मास्टर डिग्री के साथ में और दो साल का बैचलर डिग्री के साथ में अनुभव कहा गया है। एज लिमिट जो है 40 ईयर रहेगी। एज रिलैक्सेशन जो है गवर्नमेंट नॉर्म्स के according S C S T P W D candidate को रहेगी। सैलरी जो है यहाँ पर 30,000 सैलरी जो है सिस्टम एनालिस्ट के लिए है और प्रोजेक्ट फेलो के लिए, जूनियर प्रोजेक्ट फेलो के लिए अगर नेट क्वालिफाइड है तो 25,000 सैलरी रहेगी। अगर नेट क्वालिफाई नहीं किया हुआ है तो 23,000, ठीक है। तो यहाँ पर जो है जो केवल मास्टर डिग्री वाले हैं तो 23,000 जो है यहाँ पर जूनियर प्रोजेक्ट फेलो की सैलरी रहेगी। ज़्यादा समय के लिए जो ये vacancy नहीं निकाली गई है, 31 मार्च 2025 तक, 31 मार्च 2025 तक, यानी कि एक साल का ही जो है ये प्रोग्राम है, राष्ट्रीय आविष्कार शपथ 2024-25 प्रोग्राम का नाम है। जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं तो वॉक इन Interview के लिए आप चले जाएं, अपना बायोडाटा, ओरिजिनल सर्टिफिकेट, मार्कशीट, अगर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो ये सभी जो है साथ लेके और एक सेट ले जाएं, सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज आपकी जितने भी डॉक्यूमेंट हैं, एक पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भी जो है लेकर आपको जाना है। और जिनकी जो है अभी डिग्री complete नहीं हुई है तो वो बिल्कुल ना जाएं। तो बस इतना सा ही है, ज़्यादा पोस्ट नहीं है, दो ही पोस्ट में एक एक vacancy है। तो जो भी इच्छुक हैं यहाँ पर Interview देने के लिए, Link आप लोगों को शेयर कर दिया जाएगा वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। केवल Interview के लिए जाना है, फीस भी यहाँ पर नहीं लग रही है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.